अब welcome to super fast English academy दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम रिमेनिंग क्वेश्चंस बताएंगे। देखिए biology के कुछ रिमेनिंग क्वेश्चंस बचे थे। देखिए अब तक मैं आपको 60 क्वेश्चंस ऑलरेडी बता चुका हूँ। पहला पार्ट इसका डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उन्हें देख लीजिए। इसके बाद ये सेकंड वाला पार्ट यहाँ से 60 से लेकर के अब आगे चलेगा। तो देखिए 200 का एक सीरीज है, उसको आप कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी ये है कि आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। देखिए पहला क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं, पहला है कि पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो देखिए जो पालक होता है ना, जो सब्जी होती है, पालक के पत्तों में सबसे ज़्यादा जो मात्रा होती है वो आयरन की मात्रा होती है। ये आपको याद कर लेना है, किसकी मात्रा होती है, आयरन की होती है। आगे देखिए मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है। अभी मैंने क्या बताया था कि जो मनुष्य है वो लोहा किससे प्राप्त करता है, मतलब लोहा मतलब आयरन। तो अभी किस में किस में था वो, पालक में था। उल्टा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है। आगे लोहा, लोहा आवश्यक है। तो देखिए लोहा जो है वो आवश्यक क्यों है, इसमें देखो पढ़ लीजिए, हीमोग्लोबिन व आरबीसी के निर्माण के लिए आयरन की जरूरत होती है, बिल्कुल सही है। सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी है, बिल्कुल सही है। शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए आयरन की जरूरत होती है, बिल्कुल सही है। मतलब डी वाला एकदम सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सबसे अच्छा स्रोत है? अगर लोहे की जरूरत आपको चाहिए तो सबसे अच्छा, देखिए पालक तो है ही है ही, लेकिन अगर पालक नहीं है तो फिर आपको सेब लगा देना है। समझ में बात आ रहा नहीं आ रहा? आगे, किसमें भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है? सबसे ज्यादा जो भरपूर पाया जाता है लोहा तत्व वो किस में पाया जाता है? तो देखिए मैंने अभी बोला पालक क्या है, एक सब्जी है। तो सब्जी मतलब क्या हो जाएगा, हरी सब्जियों के अंदर सबसे ज्यादा लोहे की मात्रा पाई जाती है। आगे देखिए निम्नलिखित में से किस युग्म में सही नहीं है, मतलब सही नहीं है मतलब, ठीक है। अब देखो यदि आपने इनके नाम को याद रखा होगा तो ठीक है। देखो विटामिन के बिल्कुल सही है, रक्त का जमना मतलब थक्का जो जमता है रक्त का, उसके लिए विटामिन के बहुत जरूरी है, ठीक है। अच्छा अब ये देखो विटामिन, ये थाइमीन मतलब विटामिन बी का रासायनिक नाम है। तो अब बी का मतलब बी की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी रोग, मतलब हमारा ए भी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। मतलब अगर इनको याद है आपको तो आप इसे कर सकते हो। आगे देखो, अब देखो आ, ये देखो सी, विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक और उसकी कमी से जो रोग होता है वो होता है स्कर्वी। तो ये बिल्कुल सही है, मतलब जो सी वाला है वो बिल्कुल गलत है। समझ में बात आ रहा है? तो ऐसे करके आपको आइडेंटिफाई कर लेना है, ठीक है। आगे देखिए विटामिन और रोग, अब आपको बताना है इनमें से कौन सा वाला सही है। देखिए पहली बात, विटामिन ए की कमी से रिकेटस होता है क्या? नहीं। विटामिन डी की कमी से होता है रिकेटस, जिसमें you know कंकाल जैसा शरीर निकल आता है, बॉडी वॉडी बहुत घट जाती है। तो विटामिन ए की कमी से देखो रिकेटस तो नहीं होता, ये तो गलत है। विटामिन डी की कमी से होता है, तो पहला वाला तो बिल्कुल आएगा ही नहीं। विटामिन बी की कमी से वेरी वेरी बिल्कुल, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी अभी बताया था ऊपर।
तो आपको याद हो जाएगा, मतलब दो और तीन बिल्कुल सही है, तो हमारा दूसरा वाला एकदम सही हो जाएगा। ओवरऑल आपको देखो याद रखना ही, याद रखना बहुत ज़रूरी है। कम से कम इनको आप रिवाइज करो, सुनो एक दो बार वीडियोस को, बस खत्म। निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कि काफ़ी रिपीटेड है ये। याद रखना है कि अगर आपकी बॉडी के अंदर लोहे की कमी हो गई ना तो आपको एनीमिया रोग हो जाएगा, इसमें खून की कमी आ जाती है। तो वो एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? वो वो लोहे की कमी से होता है। ठीक है, लोहे का सबसे अच्छा स्रोत क्या होता है? पालक, पालक या फिर हरी सब्जियां। अगर ये ऑप्शन में ना हो तो आप सेब लगा सकते हैं। आगे देखिए, एक गिलास पानी पीने में कितना कैलोरी मिलती है? तो आप सभी को बता दूं, पानी से आपको कोई भी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। कल मैंने आपको बताया था कि ऊर्जा का जो स्रोत है वो कार्बोहाइड्रेट होता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट बसा होता है, बट सबसे ज़्यादा कार्बो कार्बोहाइड्रेट होता है। सोयाबीन के अंदर सबसे ज़्यादा देखो मैंने आपको कल बताया था 42% होता है, बाकी आप सबको पता ही है। तो इससे कोई भी you know calorie ऊर्जा आपको नहीं प्राप्त होती है। आगे, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान कहाँ पर है? तो आपको ये पूरा का पूरा याद कर लेना है, ये आपका मैसूर में है। किस में है? मैसूर में। आगे देखो, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित हो जाता है? तो अगर आपको टाइफाइड कभी हुआ हो तो उससे एक सीख ले लो, कम से कम उसका एक आप याद कर लो कि उससे जो आपकी आंतें होती हैं वो प्रभावित होती हैं। अच्छा हाँ, एक बात और बोलूं कि जो बच्चे इंग्लिश वाले हैं, मतलब सीबीएसई जो पढ़े लिखे हैं, वो एयरफोर्स नेवी का एग्ज़ाम देते हैं, तो उनको बड़ा प्रॉब्लम होता है ना, मतलब हिंदी में अब ये आते आमाशय क्या है, तो इनमें बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो देखिए ओवरऑल मैं इंग्लिश में इसलिए नहीं पढ़ाता, वो इसलिए क्योंकि मैक्सिमम बच्चे हिंदी वाले हैं, ठीक है, तो सबको थोड़ा सा ध्यान में देख करके काम करना पड़ता है। अब अगर मान लीजिए इंग्लिश वाले अगर मान लीजिए सौ हैं तो मैं बोलूँगा हिंदी वाले ना एक हज़ार हैं, तो उस हिसाब से मुझे काम करना पड़ता है, इसलिए आप थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए। बाकी ये आपको सुनने से भी मात्र याद हो जाएगा, दोनों ही उसमें लिखा रहता है, तो प्रॉब्लम ये होता है, इसलिए इंग्लिश में नहीं बताया जा सकता। आगे देखिए, पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ कौन सा है? देखो पेचिस जो होता है ना वो एंटो अमीबा से होता है, ठीक है। एंटी अमीबा जो इसका प्रोटोजोआ है वो पेचिस रोग के लिए बहुत जिम्मेदार होता है। आंखों की दूरदृष्टि की बीमारी किसके कारण होती है? देखिए दूरदृष्टि का मतलब होता है कि दूर की चीजें आप देख सकते हैं लेकिन पास की चीज आप नहीं देख सकते। एक और बात, दूरदृष्टि के लिए जो लेंस यूज किया जा, किया जाता है वो उत्तल लेंस किया जाता है। देखिए मैं आपको लिख दूं, यहाँ पर मैंने दूर लिखा और दूरदृष्टि के लिए कौन सा देखो उत्तल। और एक और बात, अगर निकट दृष्टि दोष है, मतलब कि पास की चीज आपको दिख जाए लेकिन दूर की नहीं दिखती है, तो उसे बोलते हैं निकट दृष्टि दोष। इसके लिए क्या होता है, अवतल लेंस का यूज किया जाता है। किसका किया जाता है? अवतल लेंस का। अब देखो, देखो एक दो तीन, ये बड़ा वाला है ना, तो इसके आगे देखो बड़ा वाला आ गया। ये देखो एक दो, ये छोटा है तो इसके आगे देखो उत्तल में तीन आ रहा है, मतलब छोटा। ऐसे करके आपको याद हो जाएगा। दूर दृष्टि, दूर छोटा है तो इसके आगे छोटा आ गया। आ रहा नहीं आ रहा समझ में? बस ओवरऑल ये आपको याद कर लेना है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं कि देखिए मोटरसाइकिल का जो बैक साइड देखने का शीशा होता है वो कौन सा लेंस होता है, तो आपको याद रखना है वो उत्तल लेंस होता है, क्योंकि आप, आपके दिमाग में क्वेश्चन होता है कि पीछे कौन है, तो आप अपने उत्तर जानने के लिए उसमें देखते हैं, तो वो उत्तल लेंस होता है। बाकी देखो हजामत बनाने का मतलब शेविंग वेविंग जो करते हैं, ठीक है, डॉक्टर जो भी कान के अंदर, नाक के अंदर, गले के अंदर, दांतों को जो देखता है ना, वो सब अवतल लेंस से देखा जाता है। समझ में बात आ रहा है? इनको आपको याद कर लेना क्योंकि पूछे गए थे क्वेश्चंस। आगे देखिएगा तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नेत्र गोलक का छोटा होना। यानी अगर आप पढ़ते रहते हैं तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इन्हीं को होती है। दूरदृष्टि दोष जो होता है वो सबसे ज्यादा बच्चों को होता है, पढ़ाई लिखाई करने वालों को, क्योंकि वो पास की चीजों को देखते रहते हैं ना, तो उनके जो गोलक होते हैं वो छोटे हो जाते हैं। और नेत्र गोलक छोटे हो जाएंगे तो उनको पास की चीजें फिर धुंधली दिखने लगती हैं। सेम ही प्रॉब्लम मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है, तो आपको बस इस से प्रॉब्लम, ये जो इसका आंसर हो जाएगा सी। आगे देखो हैजा का क्या कारण होता है, हैजा। अब हैजा का मतलब क्या होता है, हैजा आई थिंक इसका विषाणु हो जाएगा, ठीक है। तो चलो चेक करते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा जीवाणु। तो आपको बस ये याद रखना है कि हैजा का जो मेन कारण है वो जीवाणु है। क्या है? हैजा जीवाणु, ठीक है। आगे देखो एलिसा जांच क्या होता है। देखो एलिसा जांच होता है आपका एड्स, यानी कि जो ए I D S होता है एड्स। तो एड्स देखिए ऐसा होता है ना, जब आप कोई चेक जांच करवाएंगे ना तो वो आपको एलिसा टेस्ट भी करवाते हैं। मैक्सिमम क्या होता है कि एलिसा टेस्ट अगर आपको जैसे कोई बहुत ज़्यादा बुखार, मान लो आपको टाइफाइड हो गया, ठीक है, अब टाइफाइड आपके शरीर में सब आंतों को क्या करता है, वो प्रभावित करता है। तो टाइफाइड अगर बुखार का पता ही नहीं चल रहा ना, तो वो एलिसा टेस्ट के लिए बोलते हैं। अब एली, एलिसा टेस्ट पहली बार बोला तो मैं कंफ्यूज हो गया, मैंने कहा भैया ऐसा कौन सा टेस्ट हो गया। तो जब पता चला कि वो एड्स के लिए होता है। अब एड्स के लिए एड्स का नाम सुना तो मैंने साहब बिल्कुल चेक मत करिए, सब कुछ ठीक ठाक मामला है। लेकिन <laughs> आपको डरना नहीं है, आपको याद रखना है कि जो देखो अभी मैं आपको दो तीन टेस्ट बताऊंगा वो बहुत ज़रूरी है, उनको आपको याद कर लेना है। एक तो यही याद कर लो, ठीक है, मतलब एलिसा जो टेस्ट होता है वो एड्स के, एड्स को जांचने के लिए एलिसा टेस्ट होता है, बहुत ज़रूरी है। अगर ये याद नहीं है ना, कसम से पेपर देने मत जाओ, ये ज़रूरी है, भले आए या फिर नहीं आए, ठीक है। और एक चीज़ और, एक चलो आगे बताऊंगा, एक और आता है इसका रिकॉर्डिंग।
आगे देखो, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान कहाँ पर है, सी डी आर आई ये कहाँ पर है, तो आपको याद कर लेना है, इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ के अंदर है, ठीक है, केंद्रीय औषधि शोध संस्थान। बात करते हैं देखिए एवियन इन्फ्लुएंजा बर्ड फ्लू विषाणु को निम्नलिखित में से मतलब निरूपित करता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एच फाइव एन वन, मतलब डी वाला एकदम सही हो जाएगा। आगे देखो, दांतों के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या होता है, तो ये सबको पता होगा, एड आप देखते रहते हैं, तो उसमें फ्लोराइड होता है, मतलब फ्लोराइड मतलब बी वाला एकदम सही हो जाएगा। आगे देखो, खसरा रोग का मेन कारक क्या होता है, अगर खसरा रोग हो जाता है तो भाई इनको भी आप याद रखो कि कौन सा रोग कैसे होता है, ये भी जरूरी होता है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा खसरा मतलब विषाणु, मतलब खांस रहा है, मतलब कोई कफ हो गया, खांस रहा है, अब जैसी बात है खांसेगा तो मतलब विष मतलब जहर निकलेगा उसके मुंह से, सही बात है ना, तभी तो वो हाथ मतलब आगे लगा लेता है, बोलो येस और नो। तो ये चीजें आपको थोड़ा ध्यान रखना है। आगे देखो, अभी मैंने आपको बताया था, चलो आगे बोलता हूँ, कैंसर के उपचार के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग किया जाता है, तो देखो कैंसर वाला भाई बहुत खतरनाक चीज है। देखो ये होता है कीमोथेरेपी, समझ में आया, मतलब अगर कैंसर किसी को हो जाता है ना तो कीमोथेरेपी का इलाज उसमें चलता है, मतलब उसकी सिकाई विकाई जो होता है ना, स्वेलिंग वेलिंग आ जाती है गर्दन पर कहीं पर भी, तो ये वाकई में बहुत बड़ा डेंजर बीमारी है यार, सही बता रहा हूँ। एक बार मुझे डॉक्टर ने बोला कि आपके ना ये कैंसर हो सकता है, मेरे गले में यहाँ पर एक थोड़ा पता नहीं क्या हो गया था यार, थायराइड, थायराइड ग्रंथि में, तो उसमें बाहर कुछ निकल रहा था, तो थोड़ा सा मुझे डाउट हुआ कि मतलब ये मेरा, मेरा तो कैंसर होने वाला है। तो भाई सही ब-, आप यकीन नहीं मानेंगे, एक महीने तक ऐसे रहा कि मतलब कुछ है नहीं, अब तो मरने वाला हूँ एक साल बाद। <laughs> तो आपको याद रखना है कि कीमोथेरेपी बहुत खतरनाक चीज़ होती है, बहुत खतरनाक चीज़ होती है। तो ओवरऑल कैंसर का इलाज तो है, लेकिन सिर्फ पैसे वालों के लिए भाई, गरीब लोगों के लिए नहीं है। यदि आप किसी गवर्नमेंट नौकरी करते हैं तो, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट आपका इलाज कराएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और बताऊंगा, एक कहानी बताऊंगा आपको एक स्टूडेंट की। आगे देखो, देखो ब्लड कैंसर को आमतौर पर इस नाम से भी जाना जाता है। तो देखो ब्लड कैंसर जो होता है वो किस नाम से जाना जाता है, ये देखो इसका होता है ल्यूकेमिया। एक दूसरा नाम है ब्लड कैंसर का ल्यूकेमिया। ये बहुत खतरनाक चीज होती है ब्लड कैंसर। ब्लड के अंदर अगर कैंसर है तो उसका पता लगाना पाना बहुत यार मुश्किल होता है, तो उसका थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं कि शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग हो जाता है। अब एक बात बताइए, देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेनक्रियाज, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? पेनक्रियाज। ऐसे याद रखो। देखो मधु आपने देखा, हम भी देखा बचपन में क्या करते थे कि अगर कहीं पर मधु मतलब शहद, ठीक है, मधुमक्खी बैठी है, मतलब कहीं पर छत्ता लगा हुआ है, तो अपन लोग क्या जाते थे और एक बीड़ी का धुआं मतलब वहां कर करा करके और उसे तोड़ने जाते थे। यस और नो, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, हंसना मत।
अब क्या होता था कि वो हम मधु के पास जाते थे और वो हमें काटती थी। अब काट लिया तो मतलब पेन होगा, तो बस ऐसे ऐसे हल्की थोड़ी कहानी याद आ जाएगी बचपन वाली, मतलब कुछ जो गलत किया उस काम से तो कुछ अच्छा सीख लो, तो उससे क्या होगा, पेन होगा, मतलब दर्द होगा। तो याद करना है मधुमेह जो रोग होता है वो पेन क्रियाज की वजह से होता है। अच्छा चलो बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ कि मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है, इसका जवाब दो। चलो सब लोग जल्दी से बताओ। आगे देखो मियादी ज्वार मतलब बुखार होता है, ये टाइफाइड फीवर होता है। अब टाइफाइड फीवर किस वजह से होता है ये आपको बताना है। तो देखो टाइफाइड फीवर अभी बताया था मैंने आपको कि वो जीवाणु की वजह से होता है। किसका, मतलब जीवाणु वजह से। अच्छा हैजा जो होता है वो, वो भी जीवाणु मतलब है ना, हैजा टाइफाइड, तो ये क्या होता है, वो जीवाणु की वजह से होता है। आगे देखो, अच्छा वायरस, वायरस का याद है तो बताता हूँ। वायरस मतलब जुकाम वगैरह होता है आपको, कोल्ड जो होता है वो क्या होता है, वो भी वायरस की वजह से हो जाता है, ठीक है। आगे टाइफाइड पैदा किया जाता है, टाइफाइड कैसे पैदा किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्मोनेला टाइफी द्वारा। तो बस याद कर लो भाई इसे तो। आगे देखो डेंगू बुखार किस रोग वाहक द्वारा संचारित होता है, तो डेंगू बुखार ये काफी ज्यादा है, तो आपको याद कर लेना है कि एंडीज इजिप्टी के द्वारा डेंगू बुखार होता है। आपको याद कर, देखो एक तो एलिसा टेस्ट वाला याद कर लो, एक ये देखो डेंगू वाला याद करो, ठीक है। एडीज इजिप्टी 2015 में तो आया, लेकिन इसकी यार इज्जत होती है, अगर कोई क्वेश्चन किसी कहीं एग्जाम में पूछा गया मतलब उसकी वैल्यू है, आपको वो याद वो तो करना है यार, उसका वैल्यू है तभी वो आ गया है, तो उसका वैल्यू करना है आपको भी। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का एक प्रमुख स्रोत क्या होता है, आहार में पूछा रखा है, तो आहार में कौन सा होता है, वसा। तो मैंने आपको बताया था कि कार्बोहाइड्रेट के बाद वसा आता है जो बॉडी के नीचे जमा हो जाता है और अंदर की जो ऊर्जा होती है उसे बाहर नहीं जाने देता। जैसे स्वेटर, अब आपने देखा होगा स्वेटर क्यों हमारे को मतलब सर्दी से बचाता है, वो इसलिए बचाता है ताकि अंदर की जो हीट यानी ऊर्जा है वो बाहर ट्रांसफर नहीं होती है। बीच में क्या आप दीवार लगा देते हो ना, तो वही होता है। आगे बात करते हैं तो बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं, इसका मेन कारण मतलब किसकी कमी से अस्थियां मुड़ जाती हैं, मैं बता दूं आपको, विटामिन डी की वजह से लोग रिक-, मैंने बोला था रिकेटस रोग होता है, वो रिकेटस यही होता है, हड्डियां वड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं उसकी, समझ रहे हैं आप, आपने बहुत सारे लोग बेचारे देखे होंगे। तो अच्छा हड-, मैंने आपको कल भी बताया था विटामिन डी आप सूर्य से भी मिल जाता है, ठीक है, तो ये आप थोड़ा बेसिकली याद रखें। आगे देखो मूत्र के श्रावण को बढ़ाने वाली औषधि कौन सी होती है। अब देखो अगर मतलब टॉयलेट नहीं आता, जैसे आपने देखा होगा छोटे बच्चे होते हैं है ना, अब क्या होता है अगर टॉयलेट उनको नहीं आता तो उनको एक दवा दी जाती है, उस दवा का नाम होता है डाईयूरेटिक। क्या होता है, डाईयूरेटिक, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम होता है, अगर टॉयलेट नहीं आ रहा तो प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाता है, तो उसमें क्या होता है कि डाई, अ, डाईयूरेटिक आपको दे दिया जाता है, उससे हल्के मतलब कुछ टाइम के बाद आपको रिलीफ मिलना स्टार्ट होता है। आगे बात करते हैं देखिए अब आपको ये जनरली आपको याद ही करना है, उसमें ज़्यादा दिमाग आपको नहीं लगाना, ठीक है। देखिए अब आपको देखो, मैं आपको बताऊं, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग हो जाता है, ठीक है। अच्छा, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, रिकेटस और डी था, हाँ रिकेटस डी से और रक्तअल्पता बी ट्वेल्व से, ठीक है। ये आपको याद हो जाएगा, कोई डाउट तो नहीं है। अब डाउट वाउट क्या है, वो बिल्कुल सही है। आगे बात करते हैं बीमारियों और उनके जांच, ये आपको याद करना है, ठीक है। देखो स्पेशली क्या होता है, आपको मैं रियलिटी बताऊं, आपको जितना भी बोला जाए ना उसको आप याद करो। अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं, सच बता रहा हूँ, मुझे अगर कोई इनमें से पता नहीं होता तो मैं पहले, पता है आपको पढ़ाने से पहले मैं खुद पढ़ता हूँ, खुद पढ़ता हूँ मतलब उसको याद करता हूँ मैं। ऐसे नहीं कि मतलब आंसर भी लिखे हो, मुझे पता है कि हाँ इसका आंसर ये है, लेकिन फिर भी मैं उसे याद करता हूँ क्योंकि मेरे भी काम आने वाला है। तो काम बहुत ज़रूरी है, तभी आप स्ट्रांग हो पाएंगे। तो अगर याद नहीं है तो भाई याद करो, आप भले रुक रुक के याद करो, धीरे धीरे लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। देखो सुनो, इसका अभी मैंने आपको बताया था, ऐसे याद करो। देखो एलिसा टेस्ट किसके लिए होता था? एड्स के लिए होता था, मतलब ई का फोर। तो देखो ई का फोर तो इसमें दे रखा है बस, ए और बी वाले में। तो देखो आपने सी और डी तो कैंसिल आराम से कर लिया, यस और नो। अब एक चीज और देखो, आ, ये देखो आप, ये टॉर्निकेट टेस्ट होता है, एक टॉर्निकेट टेस्ट, ये किस लिए होता है पता है आपको? ये होता है डेंगू बुखार के लिए। किसके लिए? डेंगू बुखार के लिए। और अभी मैंने आपको बताया था कि डेंगू बुखार कैसे होता है, बताया ना, एडिजा, एडिजा कुछ ऐसे था पूरा, एडिजा आता है उसमें, तो वो हो जाएगा। एक होता है डिक, डिक टेस्ट किस लिए होता है? ये डिक टेस्ट होता है एक फीवर के लिए, तो ये हो जाएगा आपका स्कारलेट फीवर। किसके लिए डिक टेस्ट होता है? स्कारलेट फीवर के लिए। अब बचा आपका एलिसा टेस्ट, तो ये हो जाएगा एड्स के लिए हो जाएगा, है ना। अब बचा बिडाल टेस्ट। अच्छा बिडाल टेस्ट होता है आपका टाइफाइड वगैरह होता है, और टाइफाइड मतलब किसकी कमी से होता है बताओ आपको? टाइफाइड बताया था आपको, जीवाणु से होता है। टाइफाइड किससे होता है? जीवाणु से होता है। तो ये हो जाएगा बिडाल टेस्ट होता है टाइफाइड चेक करने के लिए। और एक होता है आर ए फैक्टर, मतलब कौन सा होता है? आर ए फैक्टर होता है। तो आर ए फैक्टर क्या होता है बताओ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गठिया रोग जानने के लिए होता है आर ए फैक्टर का जांच। तो इस तरह से आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो ए वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी, कौन सी बीमारी पानी द्वारा नहीं फैलती है? तो मैं आपको बता दूं, फ्लू जो होती है वो पानी के द्वारा नहीं फैलती कभी भी। देखो टाइफाइड, हैजा, ठीक है, अमीबियासिस ये हो सकता है, लेकिन फ्लू नहीं हो सकता। फ्लू तो मतलब आपने देखा होगा ना, मतलब वायु से होता है, वायु, ठीक है। तो पानी कहाँ आ गया उसमें? निम्नलिखित में से कौन पोलियो का मेन कारण है? देखो पोलियो का जो मेन कारण है वो क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक वायरस। तो एक वायरस हो जाएगा पोलियो का मेन कारण। आगे देखो, और मैंने यही बताया था वायरस जो होता है वो जुकाम होता है, वो भी वायरस की वजह से होता है। आगे देखो, न्यूमोनिया रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? निमोनिया रोग हो जाता है, ठीक है। तो निमोनिया जो होता है वो फेफड़े में होता है, मतलब फेफड़ा, ठीक है। तो फेफड़ा के लिए निमोनिया रोग हो जाता है। ऐसे करके आपको याद करना है, ठीक है। खेत में भी तो कुछ लगाते हैं, चलो बाद में बताता हूँ। आगे देखो, मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग का वाहक होता है? मादा क्यूलेक्स मच्छर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी फाइलेरिया। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? फाइलेरिया यानी बी इसका सही जवाब हो जाएगा। रक्त का थक्का बनने के लिए कौन सा विटामिन जरूरी है? तो बोला था विटामिन के बहुत जरूरी है यदि आपको रक्त का थक्का जमाना है तो। 96 है हमारा ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। ये भाई देख लो, ब्लड कैंसर भी आपको बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये 96 वाला भी आ गया। तो ये क्या होता है? श्वेत रक्त की कोशिकाओं की संख्या, मतलब इसमें क्या होता है कि आपके श्वेत रक्त रक्त कोशिकाओं की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाती है, उस वजह से ल्यूकेमिया एक कैंसर होता है और ये डेवलप होने लग जाता है, ठीक है। अच्छा आगे देखो, अब कैंसर का बताया था, उसके लिए इलाज कौन सा होता है? थेरेपी वाला, ठीक है, तो वो आपको याद करना है। आगे देखो, मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज होते हैं, तो एंटीबॉडीज क्या होते हैं मानव शरीर की रचना में? तो ये हो जाएगा प्रोटीन्स, बी वाला। आगे देखो, पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है? पीलिया रोग किसकी वजह से होता है? ठीक है, बच्चों को ज्यादा हो जाता है तो ये हो जाता है यकृत, ठीक है, यकृत में संक्रमण जब हो जाता है तो उस वजह से होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक है? तो संक्रामक कौन सा रोग है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डिफ्थीरिया। डिफ्थीरिया एक संक्रामक रोग है, ठीक है। मधुमेह मैंने बता दिया, गठिया बता दिया, कैंसर बता दिया, बस ये डिफ्थीरिया हो जाएगा, ठीक है। अभी बोला था ना मधुमेह मतलब मधु काट गई तो आपको पेन क्रियाज हो जाएगा, बोला था नहीं बोला था? आगे देखो, शरीर के अंदर लोहे की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग। अब देखो लोहा भाई ज्यादा से ज्यादा ले लो, पालक ज्यादा खाओ तो दिक्कत नहीं होगा, तो उसकी वजह से क्या होता है, रक्तहीनता रोग हो जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर देखो 100 कंप्लीट करा दिए, इसके बाद नेक्स्ट मतलब कराऊंगा पूरे 200, ठीक है। तो वो वाले अगली वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। दोस्तों प्लीज़ ये ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसा लग रहा है, वीडियो समझ में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। देखिए जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, फेसबुक है, या फिर जहाँ भी आप कोचिंग सेंटर्स में पढ़ते हैं वहाँ भी आपके साथ कुछ स्टूडेंट पढ़ते होंगे, उनको बता दीजिए कि देखो हमारे राम सर हैं और हमको ये पढ़ाते हैं, तो आप उनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करवाइए और अपनी कोचिंग सेंटर्स में जहाँ भी आप पढ़ते हैं वहाँ पर आप ज़रूर बता दीजिए, आपका भला बहुत होगा। <laughs> चलिए मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। मुझे सपोर्ट करने वाले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.